हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel naina boutique में। मैं हूं आपका दोस्त सैयद परवेज। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पर फिटिंग वाली पैंट कटिंग करेंगे। यह है स्कूल की यूनिफॉर्म, ठीक है, यूनिफॉर्म की पैंट है। तो यहाँ पर इसको हम कटिंग करने वाले हैं। सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कपड़ा किस तरीके से बिछाया जाता है, क्योंकि कई लोगों की शिकायत है कि सर आप कपड़ा बिछाना बताइए। तो दोस्तों आप देख लीजिए दूर से, यहाँ पर कपड़े की जो अरज है, देखो बंद वाला जो हिस्सा है, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा, इस तरीके से बताऊंगा कि जो एक क्रीज आती है बनी हुई कपड़े की, ठीक है, तो आपको इसको इस तरीके से पलट देना होता है, क्योंकि सीधा होता है, और क्रीज कर देंगे अंदर की साइड में। और जो लंबाई होती है इसकी, यानी कि किनारे वाली जो कन्नी वाली लंबाई होती है, इसको आप लंबा लंबा बिछाएंगे। तो हम इस तरीके से बिछाएंगे, आपने देख लिया होगा, एक बार फिर से पीछे से देख लीजिए कि ये कन्नी है, ये इस साइड रहेगी और अरज हमारी इस साइड में रहेगी और बंद वाला हिस्सा हमारा ये रहेगा। तो हम हम इस तरीके से कपड़े को बिछाएंगे और आज यहाँ पर बहुत बारीकी से बताने वाले हैं, क्योंकि हमारी काफ़ी सब्सक्राइबर की कहना है, कई सब्सक्राइबर के आप बहुत बारीकी से समझाते हैं, अच्छी बात है। तो हम आज इस खुशी में और बारीकी से समझाने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले एक स्केल रखेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर करीब कन्नी से दो ढाई सूत, दो तीन सूत हम अंदर को रखेंगे। इस प्रकार यहाँ एक निशान लगाएंगे, एक निशान यहाँ लगाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम बताते हैं आपको नाप। दोस्तों ये लंबाई है बत्तीस इंच, कमर है तेईस इंच, हिप है यहाँ पर पच्चीस इंच और थाई है सत्रह इंच और बॉटम है बारह इंच। ये यूनिफॉर्म की पैंट है, स्कूल की यूनिफॉर्म है। तो यहाँ पर हमने थाई हल्की सी लूज रखी है, क्योंकि इसमें लूज ही रखते हैं, क्योंकि बच्चे की ड्रेस होती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो एक इंच है ये, ठीक है, ये निकाल देंगे ऊपर हम इस तरीके से। आप देखते होंगे हर पैंट में मैं यहाँ ऊपर निकालता हूँ। ये क्यों निकालते हैं ये भी बता देता हूँ। ये इसलिए निकालते हैं कि हमारा जो सवा इंच का जो बेल्ट होता है वो इसमें जब ज्वाइंट होएगा तो लंबाई बढ़ जाती है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर एक इंच निकालना होता है। और उसके बाद जो इसकी लंबाई है वो है बत्तीस इंच, तो आप बत्तीस इंच पे यहाँ निशान लगा देंगे और नीचे फोल्ड करेंगे, जो तुरपाई होगी बॉटम में वो रखेंगे यहाँ पर ढाई इंच। और उसके बाद अब बात करें हम यहाँ पर लटक की, तो दोस्तों इसकी जो हिप है वो है पच्चीस इंच, पच्चीस का करेंगे फोर भाग, छः चौक चौबीस और पच्चीस। अब इसमें हम आधा इंच और ज्वाइंट कर लेंगे। अब आप समझ सकते हैं कि बच्चे की पैंट में आधा इंच हम और बढ़ाते हैं और बड़े की पैंट में हम फोर भाग करके चालीस इंच, चालीस इंच हिप तक का फोर भाग करके और निशान लगा लेते हैं। चालीस से ऊपर वाली का हम आधा पौन इंच कम कर लेते हैं। तो बच्चे की पैंट में फार्मूला ये आता है कि यहाँ पर हमने छः चौक चौबीस, हिप है पच्चीस इंच, सवा छः पे लगाया, आधा इंच हमने और लगा दिया। आधा इंच और लगाने के बाद में यहाँ पर लगा देंगे निशान।
निशान लगाने के बाद में यहाँ पर लगाएंगे पॉकेट का निशान। तो दोस्तों यहाँ पर छः इंच का लगा देंगे। इसका जो फैलाव रखेंगे वो रखेंगे सवा दो इंच और यहाँ पर इस तरीके से एक निशान लगा देंगे, एक निशान नीचे लगा देंगे। उसके बाद हमारे यहाँ पर जो कमर है वो है तेईस इंच। तो दोस्तों इसकी थाई है वो है सत्रह इंच, तो सत्रह का हम हाफ कर लेंगे, होता है साढ़े आठ इंच। और डेढ़ इंच लेंगे फलाई, जहाँ से फलाई की गोलाई होगी। और यहाँ से हम आधा इंच लेंगे सिलाई मार्जिन। कमर का फोर भाग करेंगे, तेईस इंच कमर है जो छः चौक चौबीस, यानी कि ये हो गया हमारा पौने छः। और आधा इंच लेंगे यहाँ सिलाई मार्जिन और इसको इस तरीके से बिल्कुल सीधा कर देंगे। सीधा करने के बाद में यहाँ से देंगे गोलाई। गोलाई देने के बाद में अब जहाँ से हमारी फलाई अटैच होगी ना, वहाँ से हम ले लेते हैं दो इंच इस तरीके से। आधा इंच करेंगे अपने सामने को डाउन इस चीज को। अब हमारा यहाँ थाई है सत्रह इंच, तो हम यहाँ पर बिल्कुल जैसे थाई पे नापा था वैसे सेम नापेंगे। थाई, थाई का हाफ कर लेंगे सत्रह का, होता है साढ़े आठ इंच। यहाँ निशान लगा देंगे और साढ़े आठ का हाफ करेंगे सवा चार इंच। बॉटम है बारह इंच, तो हमारा ये क्रीज वाला जो निशान है ना, यहाँ से हमें बारह का फोर भाग कर लेना है दोस्तों, तो होगा तीन इंच। और यहाँ लगाएंगे छः इंच पे, यानी तीन इंच यहाँ से इधर हो गया, तीन इंच इधर हो गया। अब हम लेंगे दोस्तों शेप फंटी और इस तरीके से रखेंगे और आप डायरेक्ट निशान लगा सकते हैं, आपको कोई घुटना वगैरह का निशान लगाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, इस तरीके से लगा देंगे और यहाँ पर हल्का सा क्रॉस करेंगे और यहाँ पर भी निशान लगा देंगे और यहाँ पर भी हल्का सा क्रॉस कर लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी पैंट के निशान लग चुके हैं। अब दोस्तों हम करेंगे इसकी कटिंग। तो दोस्तों यहाँ से हमारा एक कपड़ा बचा है, इसको हम इस तरीके से घुमा लेंगे। ठीक है, और घुमाने के बाद अब हमें अपने सामने को रखना है। आज हम आपको सही तरीके से बता रहे हैं पैंट के मतलब इस किस तरीके से कपड़ा घुमाना है, क्या करना है। तो इस तरीके से यहाँ पर रखेंगे इस, इस प्रकार रखने के बाद में यहाँ पर हम सीधा लगाएंगे एक निशान जो लंबाई वाला है, दूसरा रखेंगे लटक वाला और तीसरा रखेंगे यहाँ से हमें अपने सामने से बैक को जो उठाना है वो उठाना है सवा इंच। ठीक है, इस तरीके से, और इसका निशान भी पूरा उठा लेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर हम निशान लगा दिया, यहाँ लेंगे सिलाई मार्जिन और सिलाई मार्जिन के बाद कमर है तेईस इंच, तेईस का करेंगे फोर भाग। दोस्तों यहाँ पर हम लेंगे पौने छः इंच और एक इंच लेंगे पीछे प्लेट के लिए, ये हर पैंट में लेना होता है। अब ये छोटी पैंट है तो यहाँ पर सीट जोड़ाई के लिए हमें चाहिए दो इंच, बड़ी पैंट में हम ढाई इंच लेते हैं। अब यहाँ पर हम सिलाई मार्जिन निशान लगाएंगे और हिप का फोर भाग नाप लेंगे, क्योंकि हिप है भैया यहाँ पर ये, तो हिप है पच्चीस इंच, तो पच्चीस छः चौक चौबीस और पच्चीस छः चौक चौबीस पच्चीस, यानी कि ये हो गया सवा छः इंच, ठीक है। यहाँ से आधा इंच देंगे इसमें लूजिंग, लूजिंग इसलिए देते हैं आधा इंच कि हमारे जो सामने मार्जिन हमने नहीं रखा है वो यहाँ पर हमारा आ जाता है, ठीक है, इसलिए लूजिंग देते हैं। अब हमें अपने सामने से बैक में जो मार्जिन लेना है फिटिंग की पैंट में दोस्तों, वो लेना होता है सवा दो इंच, यानी कि इस यहाँ सामने से इधर को सवा दो इंच। उसके बाद अब आएंगे नीचे, छोटी पैंट हो या बड़ी पैंट हो, लूज पैंट हो या टाइट फिटिंग की पैंट हो, आपको यहाँ पर हमेशा सवा इंच लेना है, वरना मोरी में फर्क आ जाएगा, आप कम ज़्यादा कर लेंगे तो। उसके बाद हम लेंगे स्केल, स्केल को इस तरीके से रखना होगा, यहाँ से मिलाएंगे और यहाँ से मिलाएंगे, दो जगह से मिलाना होता है कि यहाँ आप ऊपर से मिला लें, इस जगह से नीचे से मिला लें, यहाँ से मिलाएंगे और इस निशान से मिला लेंगे और इसको निशान लगा देंगे। निशान लगाने के बाद हल्का सा करेंगे बॉटम पे क्रॉस, हल्का सा ही क्रॉस करना है, अगर ज़्यादा क्रॉस कर लेंगे आप जब सिलाई लगाएंगे तो अंदर तुरपाई के लिए उसको तुरपाई करेंगे ना तो झोल आएगी बॉटम में, ठीक है, और कम लेंगे तो फंसेगी मोरी, इसलिए आपको हल्का सा राउंड लेना होगा। और यहाँ पर इस तरीके से कर देंगे, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो ले लेंगे। अब यहाँ पर हम एक निशान लगाएंगे, यहाँ निशान लगाने के बाद दोस्तों यहाँ के करीब से देखिए, यहाँ पर मेरे एक भाई ने पूछा था हैदराबाद से कि यहाँ पर गोलाई के लिए आप नाप बताएं कि कहाँ से गोलाई लेना होती है। तो दोस्तों आज हम ये भी बता देते हैं, मैं तो आइडिया से लगाता हूँ, मगर आपको सही तरीके से अगर गोलाई लेना है, सही तरीके से आपको गोलाई लेना है तो यह है फ्रेंच कवर, ठीक है। इसको आपको इस तरीके से रखना है, मैं यूज़ नहीं करता हूँ कि मैं हमेशा आइडिया से लगाता हूँ और सही निशान आते हैं। तो मेरे एक भाई ने हैदराबाद से मुझे कॉल की थी और कमेंट्स भी की थी कि यहाँ पर आप गोलाई बताएं निकालना, तो आप गोलाई इस तरीके से यहाँ पर निकाल सकते हैं, गोलाई यहाँ पर इस तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर उसके फिर उसके बाद यहाँ से हम कटिंग करेंगे, इस प्रकार लेंगे और यहाँ से भी आप लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से भी लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आधा पौन इंच ले लें, बड़ी पैंट में एक इंच ले लें, यानी कि इस निशान से ऊपर को रखें फ्रिंज कवर और इस तरीके से निशान लगा दें। तो दोस्तों ये बहुत आसान तरीका है, आपका निशान भी बिल्कुल परफेक्ट आएगा एक ही बार में। तो यहाँ पर हमारी हो चुके हैं निशान, हमने लगा दिए हैं दोस्तों, यहाँ पर हम कटिंग कर लेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर हमारी कटिंग हो चुकी है कंप्लीट। आपका अगर कोई सवाल है मेरे दोस्तों बिल्कुल कमेंट्स करके मुझे बताएं। मैं उम्मीद करता हूं जिन जिन लोगों की कमेंट्स आई थी कि यहाँ पर एक इंच इंची टेप निकाल के बताएं किस लिए निकालते हैं, वो भी मैंने इस पैंट में बता दिया है। एक भाई की कमेंट्स आई थी और कॉल आई थी कि यहाँ से गोलाई बताएं, मैंने इस पैंट में वो भी बता दिया है। और आपको क्या सीखना है प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताएं। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.